ये कहानी एक अमीर घमंडी औरत की उपर आधारित है जो अपने नौकर के साथ एक सुंसान आइलेंड पर फस जाती है अब उन दोनों के बीच में वहाँ पर क्या क्या होता है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं पर दोस्तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे दूसरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लो मैं वाँ पर इससे भी तगड़ी तगड़ी मूविस को एक्स्प्लेन कर रहा हूँ चली अब बढ़ते हैं एक्स्प्लेनेशन की तरफ फिल्म का नाम है स्वेप्ट अवे और ये फिल्म 2002 में रिलीज हुई थी मूवी की शुरुवात में मंबर नाम की एक औरत को देखते हैं जो कि बहुत ज़दा घमंडी होती है अमबर को अपने हस्बेंड की दौलत पर बहुत गमंड था उसे इतना गमंड था कि वो अपने सामने वाले इंसान को कुछ भी नहीं समझती थी एक दिन अमबर अपने हस्बेंड और दो कपल्स के साथ अपने प्रावेट प्लेन पर बैट कर क्रूस स्रिप पर जाने के लिए रवाना हो जाती है ये क्रूस इटली से ग्रीक तक जाने वाली थी वहाँ पहुचकर क्रूस शिप का कैप्टन बावर्ची और एक नौकर उनका वेलकम करते हैं पर अंबर तो अपने ही घमंड में थी इसलिए वो उन पर बिल्कुल भी ध्यान नी देती शिप पर उनके साथ एक छोड़ा चत्री नाम का नौकर भी होता है जो अंबर को उसका कमरा दिखाता है फिर अंबर उससे पूछती है कि इस शिप में जिम नहीं है क्या तो इस पर छोड़ा चत्री उसे एक साइकल ला कर देता है वो बोलता है कि आप इस पर पैडल मारना और आपकी एकसेस हो जाएगी अब इस बात से अंबर बहुत ज़दा गुसा हो जाती है और वो छोड़ा चत्री को डाटने लगती है अब बेचारा छोड़ा चत्री और क्या ही कर सकता था उसे इस काम के पैसे मिल रहे थे इसलिए वो चुप चाप उसकी डाट सहा लेता है पर चोटा चत्री के दिल में अंबर के खिलाव बदले की आग उठ रही थी और वो बस अंबर से बदला लेने के बारे में ही सोच रहा था अगली सुबे अंबर अपने हस्बेंट एंटोनियो के साथ ब्रैकफस्ट कर रही होती है पर तभी वो छोटा चत्री को अपने पास बुलाती है और उसे बोलती है कि ये breakfast बहुत ज़दा ठंडा है जाओ इसे तुम जल्दी से गरम करके लाओ पर उसी वक्त छोटा चत्री को बहुत गुसा आ जाता है और वो गुस्ते में सारा breakfast अंबर के सिर पर ही पलड देता है इस पर अंबर उसके उपर चिल्लाने लगती है पर तभी छोटा चत्री उसे उठा कर समुंदर में फैक देता है लेकिन तभी एक चुटकी बस ती है और हमको बता चलता है कि छोटा चत्री बस दिन में सपने देख रहा था फिर वो breakfast को उठा कर उसे गरम करने के लिए अंदर ले जाता है अंदर किचन में जाकर वो अपने दोस्तों को बताता है कि अंबर बहुत ही ज़्यादा घमंडी है और बार-बार मेरे उपर हुकम चलाती है इस पर उसका दोस घुसेडू मल उसे बोलता है कि तुम ये गरम breakfast अपने साथ ले जाओ इसमें हम सभी ने अपने अपनी प्यार की निशानी डाली है और इसे खाकर उसे बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा फिर शिप का कैप्टन खूद उस breakfast को लेकर अंबर के पास जाता है जिसको खाकर अंबर शान्त हो जाती है एक राच छोड़ा छतरी मचली पगड़कर किच्छन की तरफ जा रहा होता है तब ही वहाँ पर अंबर आ जाती है और उसके लिए एक छोटी बोट का अरेंज करो पर इस पर छोड़ा छतरी उसे समझाने की कोशिश करता है कि मौसम का कोई भरोसा नहीं है और कभी भी यहाँ पर तूफान आ सकता है पर अंबर के बिच्वाड़े में सूर का खड़ा बाल था और उसने ठाल लिया था कि वो फिशिंग करके ही रहेगी अब उन दोनों के पास कोई और आप्शन नहीं था इसलिए वो दोनों बोट में बैटकर कुरूश शिप के आने का वेट करने लगते हैं उन दोनों को वेट करते हुए दो दिन बीच जाते हैं पर वहाँ पर कोई नहीं आता अंबर परेशान होकर मदद के लिए जोड़ जोसे चिलाने लगती है पर उसकी मदद करने वाला भी वहाँ पर कोई नहीं होता तब ही अंबर की नजर बोट पर रखी हुई एक बंदूग पर पड़ती है अंबर को लगता है कि वो एक फ्लेयर गन है फिर अंबर उसको जैसे ही चलाने वाली होती है पर तब ही छोड़ा चत्री उसे रोक देता है और उसे बोलता है कि ये वो नहीं है जो तुम इसे समझ रही हो पर अंबर उसकी बात नहीं सुनती और वो दोनों उस बंदूग के लिए लड़ने लग जाते हैं पर तब ही अचानक वो बंदूग चल जाती है और वो सीधा उस बोट के एरबैग पर लग जाती है जिस वज़े से उस बोट के एक एरबैग में से हावा निकल जाती है अब उसे ये पता चलता है कि ये एक सुनसान आइलेंड है जहां पर सिर्फ वो दोनों ही हैं दूसी तरफ अंबर को छोड़ा छत्री पर बहुत गुसा आ रहा होता है और वो उसको बोलती है कि सिर्फ तुमारी वज़े से ही हम यहां पर फसे हैं एक बार अगर मैं अपने घर अब छोड़ा छत्री को भी इस बास से गुसा आ जाता है और वो अंबर को बोलता है कि तुम्हें जो उखाड़ना है उखाड़ लो और ये बोलकर वो वहां से चला जाता है थोड़ा आगे जाने के बाद छोड़ा छत्री को वहां पर एक टूटा फूटा घर मिल जाता है और पास में उसे गिरावा कुछ सामान मिल जाता है, जिसकी मदद से वो मचली पकड़ने के लिए खतियार बनाता है, और उसे वो मचली पकड़ भी लेता है, फिर वो उसे आग में भूनता है, और च्छाओं में बैट कर आराम से खाने लगता है, दूसी तरफ अंबर उसको देखकर जलने लगती है, फिर वो भी उस आइलेंड पर खाने ढूडने की कोशिश करती है, पर उसे वहाँ कुछ नहीं मिलता, इसके बाद वो छोड़ा चतरी के पास आकर उसे कुछ मचलीया मांगती है, पर छोड़ा चतरी उसे मना कर देता है, फिर अंबर उसको बोलती है, कि तुम मेरे लिए मचलीया पकड़ कर ले आओ, और इसके बाद ले तुम्हें जितने भी पैसे चाहिए, वो समय तुम्हें तुम्हें दे दूंगी, अब अंबर के पास और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए वो मजबूरी में चोड़ा चतरी के कपड़े धोने लगती है, और उसे बदले में खाने के लिए मचलीया मिलती है, यहाँ पर चोड़ा चतरी की आईश हो गई थी, वो बस मचलीया पकड़ कर लाता था, कुछ दिनों बाद चोड़ा चतरी से रहा नहीं जाता, और फिर वो अंबर के साथ जबर्दस्ती घपागप करने की कोशिश करने लगता है, इस पर पहले तो अंबर उसे अपने से दूर करती है, पर थोड़ी देर बाद वो भी उसका साथ देने लगती है, पर तब ही चोड़ा चतरी वहीं रुख जाता है, और उसे बोलता है कि मैं अभी तुमारे साथ कुछ नहीं करूँगा, जब तुम खुद तड़पते वे मेरे पास आओगी, तब ही मैं तुमारे साथ घपागप करूँगा, अब अंबर की बिच्छा दूरी रह गई थी, इसलिए वो बस सिर्फ घपागप के बारे में ही सोसती रहती है, और फिर अगली सुबह वो चोड़ा चतरी के पास जाती है, और उसे बोलती है कि प्लीज तुम अपनी चतरी मेरे अंदर खोल दो, अब चोड़ा चतरी भी अंबर की रिक्वेस्स माल लेता है, और फिर वो उसे अपने घर के अंदर ले जाता है, और इसी के साथ वो लोग पूरी रात पलंग तोड़गा पागप करते हैं, अब ऐसे एक उस दिन बीच जाते हैं, और एक दिन पलंग तोड़ने के बाद, अंबर चोड़ा चतरी को बोलती कि वो उसे प्यार करने लगी है, ये सुनका चोड़ा चतरी चौक जाता है, और वो अंबर को बोलता है, अगर हम इस आइलेंड पर फसे नहीं होते, तो तुम मुझे ऐसा कभी नहीं बोलती, वो उसे ये भी बोलता है, कि क्या तुम्हें याद है, कि तुमने शिपपर मेरे साथ कैसा बिहेव किया था, इस पर अंबर उसे बोलती है, कि उस टेम मेरा मूड काफी खराब था, क्योंकि मेरा पती मुझे संतुष नहीं कर पाता था, पर जब मैंने तुमारे साथ पलंग तोड़ा है, तो मुझे ऐसास हुआ है, कि छोड़ा शत्री की छत्री में मेरे पती से ज़्यादा दम है, ये सुनते ही छोड़ा शत्री लपक कर अंबर पर तूट पड़ता है, और फिर वो दोनों फिर से पलंग तोड़ते हैं, अब ऐसे ही कुछ और दिन बीच जाते हैं, और वो दोनों बस दिन रत पलंग तोड़ने के लावा कोई दूसरा काम नहीं करते, अब दोनों ही अपनी लाइफ में बहुँच ज़दा खुश थे, पर एक दिन अंबर को समुदर में एक नाओ दिखाई देती है, उसे देखकर अंबर छोड़ा शत्री को बोलती है, कि हमें कहीं छुप जाना चाहिए, पर छोड़ा शत्री उसे मना कर देता है, इस पर अंबर उसे बोलती है, कि मैं तुमारे साथ यहीं परी खुश हूँ, और मैं कहीं भी जाना नहीं चाहती, फिर छोड़ा शत्री उसे समझाते वे बोलता है, कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, पर हम सारी जिन्दी की इस उनसान आइलेंड पर नहीं रह सकते, एक बार हम यहां से बाहर निकल गए, तो हम साथ में कहीं भाग जाएंगे, अब अंबर भी छोड़ा शत्री की बात माल लेती है, और फिर वो दोनों उस बोट पे बैट कर अपने क्रूश शिप पर वापस आ जाते हैं, वापस पहुँचकर अंबर का हस्बेंट छोड़ा शत्री की वाइफ की देखबल करने के लिए थैंक्यू बोलता है, पर उसे ये पता नहीं था कि पिछले कुस दिनों में छोड़ा शत्री ने अपनी शत्री उसकी वाइफ में कितनी बार खोली है, फिर छोड़ा शत्री निराश होकर वाँ से चला जाता है और अंबर भी अपने हस्बेंट के साथ वापस होटल आ जाती है, अंबर वाँ पर बस छोड़ा शत्री कोई याद कर रही होती है और दूसी तरफ छोड़ा शत्री अंबर के लिए एक रिंग खरीता है, फिर वो होटल के रिसेप्शन पर आकर अंबर को फोन करता है और अंबर उसे बोलती है कि तुम बस मुझे ये बता दो कि कब चलना है, मैं तुम्हारे से चलने के लिए तयार हूँ वो उसे ये भी बोलती है कि तुम बस एक लैटर में लिखकर उस लैटर को होटल के रिसेप्शन पर छोड़ दो उसी राच छोड़ा चतरी एक लैटर लिखकर उसे होटल के रिसेप्शन पर दे देता है उसने उस लेटर में ये लिखा था कि वो कल सुबह उसका क्रूश शिप पर वेट करेगा और उस लेटर के साथ उसमें एक रिंग भी थी जो वो अंबर के लिए लेकर आया था अगली सुबह जब अंबर लेने के लिए जाती है तब ही वहाँ पर उसका हस्बेंड आ जाता है और उसकी नजर उस लेटर पर पढ़ जाती है वो उस लेटर को पढ़ लेता है और उसे पढ़ते ही उसे अंबर और छोड़ा चत्री के प्लैन के बारे में पता चल जाता है अंबर की तरफ से उसके हस्बेंड ने लिखा था तक कि छोड़ा चत्री उसको पढ़कर अंबर को भूल जाए। ये पढ़ते ही छोड़ा चत्री भागते वे अंबर के पास जाता है और देखता है कि वो हेलिकॉप्टर से जा रही है। तब ही छोड़ा चत्री अपने उस रिंग को अंबर की तरफ हैंकता है और वो रिंग सीधा जाकर समुन्दर में गिर जाती है।